नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology के और एक वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि migraine की सिम्टम को कैसे जड़ से उखाड़ के फेंक दिया जाए। migraine का प्रॉब्लम शायद हम सबको है, at any point of our time. कुछ टाइम तो ऐसा होता ही है जब हमें migraine का पेन महसूस होता है। और migraine का पेन क्रॉनिक होना बहुत ही पेनफुल है, क्योंकि ये जो पेन होता है ये पाउंडिंग स्टैबिंग जैसा पेन होता है। और बेसिकली बहुत से लोग ये सोचते हैं कि migraine जो पेन है वो सिर्फ हेडेक है। देखिए, हेडेक बहुत तरीके से हो सकता है, बहुत टाइप का हो सकता है, अलग-अलग रीज़न हो सकता है हेडेक का, मगर जो migraine है वो सिर्फ और सिर्फ हेडेक तक रिस्ट्रिक्ट नहीं रहता है। वो हेडेक के अलावा भी अलग-अलग चीज़ें कॉज कर सकता है, अलग-अलग चीज़ें बॉडी में इनपर कर सकता है। तो यहाँ पर इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपको migraine का पेन है, पर्टिकुलरली हाई पाउंडिंग हेडेक है और यहाँ से सरदर्द रहता है साल भर, ज़्यादा से ज़्यादा दिन, तो आपको क्या करना चाहिए इससे बचने के लिए। तो देखिए, पहली बात तो है कि कोई भी तरीके का सिचुएशन, जो migraine अटैक हो या फिर वो जो हेडेक हो जो migraine के वजह से हो रहा है, इस चीज़ को ठीक करने के लिए आपको जो ट्रिगर फैक्टर है उससे बाहर रहना पड़ेगा। मतलब देखो, हर एक का जो हेडेक होने की रीज़न है, कारण है, वो अलग-अलग होता है। तो आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि किस चीज़ की वजह से ये बॉडी में ये जो है हेडेक हो रहा है, ये migraine अटैक हो रहा है। बेसिकली बॉडी जब इरिटेट हो जाता है, पर्टिकुलरली कुछ लाइट अगर आ जाए और या फिर कुछ साउंड्स, नॉइज़, इस सारी चीज़ की वजह से बॉडी के अंदर इरिटेशन होता है और इरिटेशन की वजह से जो है यहाँ पर ये प्रोसेस काम होता है। तो इरिटेशन की वजह से ये ट्रिगर होता है और हेडेक जो है स्टार्ट होता है। जैसे कि मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मेरे सामने एक लाइट है 50 वाट्स का, तो अभी मेरा तो हेडेक नहीं है तो ठीक है। बहुत बहुत बार ऐसा होता है कि मैं अभी भी जस्ट नींद ठीक ठाक कंप्लीट नहीं हुआ, बिना नींद कंप्लीट करके मैं आ गया, वीडियो रिकॉर्ड स्टार्ट कर दिया, तो यही लाइट से मुझे इरिटेशन होगा और सर दर्द होने लगेगा और धीरे धीरे वो बढ़ सकता है। तो इसके लिए जो पहली चीज़ है आपको ध्यान रखना है कि आपका जो ट्रिगर फैक्टर्स है वो लाइट हो सकता है, वो नॉइज़ हो सकता है, उससे आप बाहर रहो। अब दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर जो आ जाता है वो होता है कुछ ट्रीटमेंट बताओ, राइट। लोग बताते हैं कुछ ट्रीटमेंट बताइए। ट्रीटमेंट है बहुत सिंपल, हर हर एक के घर में ये ट्रीटमेंट मौजूद है। ऐसा एक ट्रीटमेंट जिसको हम कहते हैं कॉफ़ी और कैफीन। कॉफ़ी तो रहता ही घर में। कॉफ़ी बहुत अच्छा pain relief मेडिसिन होके काम करता है हमारे लिए। तो कॉफ़ी अगर आप पी सकते हो तो कॉफ़ी क्या करता है, any kind of headache related problem को कम करने में मदद करता है। और सिर्फ और सिर्फ ये ऐसा नहीं है कि ये जो हेडेक हो वो कोई भी तरह का हेडेक हो सकता है, या फिर कुछ कुछ टाइम पे तो ऐसा भी हो सकता है, जनरली जो हेडेक होता है after taking anaesthesia in your spine, जो <clears throat> सैडल ब्लॉक के वजह से जो हेडेक होता है उसको भी कम करने के लिए कॉफ़ी का बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रहता है। तो कॉफ़ी आपको मदद कर सकता है यहाँ पे जो migraine अटैक है और हेडेक है उससे जूझने के लिए। पहली बात हो गया कॉफ़ी। सेकंड थिंग हो गया है कि जनरली अगर ये हो सकता है कि बॉडी ज़्यादातर अगर ऐसा हो सकता है कि कोल्ड और हॉट, कोल्ड और हॉट, कोल्ड और हॉट ऐसे क्लाइमेट में शिफ्ट कर रहा है, तब जाके ये हेडेक बढ़ सकता है।
तो मतलब आप ठंड, सर्दी और गर्मी एक साथ आपको मतलब फ्लक्चुएट हो रहा है, आप, आपकी बॉडी अब कभी जा रहे हो ठंड के अंदर एसी के अंदर कुछ देर के लिए, फिर आप बाहर आ जा रहे हो और बाहर आप, आप काम कर रहे हो, फिर एसी के अंदर जा रहे हो जो चिल्ड है, तो इसके वजह से भी ये हेडेक हो सकता है। तो यहाँ पर ऐसा अगर हेडेक होता है तो बेहतर है कि आप किसी एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में खुद को रखो, और बॉडी को कूल रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अंदर का जो टेम्परेचर है बॉडी का, कोर टेम्परेचर, वो जो नॉर्मल टेम्परेचर से ज़्यादा ना हो जाए, वो कोर टेम्परेचर थोड़ा ठंडा रहे तो हेडेक जो है धीरे धीरे कम होने लगता है। तो ये दूसरी बात हो गई। अब तीसरी चीज़ जो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा वो भी बहुत आसान है, ईजी है, दैट इज़ डार्क रूम. जी हाँ, आप अगर ऐसे हेडेक में से परेशान हो, ऐसे आ, मतलब सर दर्द हो रहा है आपको, बार बार हो रहा है, आप, आप मेडिसिन ले रहे हो, कम नहीं हो रहा है, कम नहीं होगा कभी भी। अगर आप मेडिसिन के ऊपर डिपेंड करोगे कि आपकी सर दर्द कम हो तो आपको आदत लग जाएगी हर रोज़ मेडिसिन लेने की, उसके बावजूद भी आप इस चीज़ से बाहर नहीं आ पाएंगे। आप सिर्फ और सिर्फ बाहर तभी आ पाएंगे जब आप लाइफस्टाइल मॉडिफाई करो। आपको क्या करना है, डार्क रूम मतलब कि पूरा लाइट सब बंद कर दो और उसमें आंखें बंद करके रेस्ट करो, और ये बहुत काम आता है। तो यहाँ पर अभी के ज़माने में तो लोग भाग भागा दौड़ी में रहते हैं, तो लोगों के पास उतना टाइम नहीं होता कि हम रेस्ट करें, मगर आप करके देखिए थोड़ा बहुत thirty minutes, forty five minutes even भी अगर आप करेंगे तो धीरे धीरे देखेंगे आपका जो ये सर दर्द है कम होता रहेगा। और बढ़ती हुई ये जो हमारे ज़माना है, इसके साथ साथ क्या होता है, हम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के साथ ज़्यादा अटैच हो चुके हैं, तो हम हर वक्त जो होता है मोबाइल फ़ोन्स देखते हैं, लैपटॉप स्क्रीन पे हमारा नज़र रहता है, तो वहाँ पर क्या हो जाता है, वहाँ से जो लाइट आता है कॉन्स्टेंटली वो आ, वो भी इरिटेट करता है आइज़ को, हमारे आँखें को, और उसके साथ साथ ही सेंट्रल नर्वस सिस्टम में एक सिग्नल जाता है, उसके वजह से भी बहुत सारे जगह पे सर दर्द हो सकता है, पर्टिकुलरली साइड्स और फ्रंट ऑफ योर हेड. तो इसके, इसको भी कम करने के लिए आप बैकलाइट डिवाइस जो हो गया, जो आपका मोबाइल फ़ोन, टैबलेट्स या फिर लैपटॉप, ये सारी चीज़ें देखना अगर जितना कम कर सकते हो आप करो। ऑब्वियसली मैं, मुझे मालूम है कि बहुत से लोग इसके ऊपर डिपेंड करते हैं, तो डिपेंडेंसी को छोड़कर अगर कोई एक्स्ट्रा टाइम आप इसमें दे रहे हो तो उसको कम कर दीजिए। Particularly before getting into your bed, before going into sleep, ये आप बंद कर दीजिए तो बहुत आपको बेनिफिट मिलेगा। ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके साथ चार नंबर चीज़ भी आएगा, वो स्लीप। एक अच्छा रात की नींद बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर नींद ठीक से हो जाए तो ये जो सर दर्द है ये भी गायब हो जाएगा। तो ठीक से नींद होना है और उसके लिए क्या करना है आपको, आ, स्ट्रेस और एंजाइटी जो होता है अंदर शरीर के, वो नींद होने में बॉडी को प्रिवेंट करता है, रोकता है। तो ये एंजाइटी को ओवरकम करना है, एंजाइटी से बाहर आना है, तब जाके आप जाके सो सकते हो। और बिना कोई टेंशन का जब आप सोओगे आंखें बंद करके, बस उससे भी अगर प्रॉपर नींद आपको मिलता है, ऐसा नहीं कि प्रॉपर नींद मतलब दस बारह घंटा बोल दिया, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं, वो छः घंटा हो सकता है, सात घंटा हो सकता है, फाइन, पाँच सात छः घंटा फाइन है।
इतना भी अगर कंप्लीट स्लीप आपको मिले बिना डिस्टर्बेंस के, तो लाइट बंद करके आप देखो। और उसके साथ साथ एक एक प्रो टिप है लाइट बंद करने के लिए कि कभी कभी तो लोग ऐसा लगता है घर में छोटा सा नाइट बल्ब जले तो सो जाए, आप टोटली ब्लैकआउट कर दो। या फिर अगर नाइट बल्ब जल भी रहा है तो आप काम करो, आप एक कुछ पट्टी सा ले लो और आंख में ऐसा बांध दो ताकि आपके आंख के अंदर ये जो लाइट है वो नहीं आए। क्योंकि हम आंख जब बंद भी कर देंगे ना तो भी लाइट अंदर पहुंचता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा लाइट हो तो अंदर आ सकता है। जैसे कि ये सामने मेरा लाइट है, मैं आँख बंद भी कर दूँ तो अंदर तक आ रहा है लाइट, मुझे लग रहा है। मैं अगर हाथ से क्लोज कर रहा हूँ फिर ये डार्क हो रहा है। तो ऐसे ही कुछ चीज़ें से आप कवर करके सो, उससे भी आपको बेनिफिट मिलेगा। मैं खुद के साथ ऐसा बहुत बार हुआ है, क्योंकि हेडेक सबको होता है बहुत सारे रीजंस में। मैं कोई सीरियस डिजीज़ के रिलेटेड हेडेक के बारे में नहीं बोल रहा हूँ, मगर अब जेन्युइनली जनरल मोड पे जो हमें हेडेक होता है, मुझे बहुत बार होता है क्योंकि स्लीप अच्छे से नहीं होता है, हमारा भी काम जो है वो डिजिटली होता है, तो इसी के कारण ये हो सकता है। तो मैं मुझे ये सब चीज़ करने के बाद बहुत बेनिफिट मिलता है। तो ये सारी चीज़ तो हो गया आपके हाथ में बहुत आसान सा। अब कुछ दो चीज़ मैं आपको बताऊंगा जो और एक चीज़ है जो शायद हर कोई मेंटेन नहीं कर सकता, but you can try, that is of food. Obviously food है और कुछ ऑइंटमेंट है। देखो कुछ कुछ एसेंशियल ऑयल होते हैं जैसे कि पेपरमिंट ऑयल, जो अप्लाई करने के सर पे आप अगर अप्लाई कर दो तो धीरे धीरे क्या होता है ना, आपकी बॉडी जो है वो काइंड ऑफ कामनेस हो जाता है। मतलब धीरे धीरे अब बॉडी जो है खुद को प्रिपेयर करता है सोने के लिए, नींद के लिए, तो बहुत स्ट्रेस को कम करने के लिए मदद करते हैं, वो चीज़ आप कर सकते हो। और फूड, खाना, कैसा खाना, देखो नॉर्मली ये पाया गया है कि हेडेक जिनमें ज़्यादा है उनमें डिप्रिशिएशन है। तो एक तो है विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी और एक होता है डेफिशिएंसी ऑफ मैग्नीशियम। मैग्नीशियम का डेफिशिएंसी और विटामिन बी ट्वेल्व का डेफिशिएंसी होते हैं, उन लोगों के शरीर में ज़्यादातर migraine अटैक दिखाया जाता है। तो आप क्या कर सकते हो, ये दोनों ही चीज़ फूड खाने में अवेलेबल है। ऐसे लोग पूछते हैं कि कुछ मेडिसिन टैबलेट बोल दो हम खा लेते हैं, नहीं टैबलेट से कुछ ज़रूरत ही नहीं, आपको ये दोनों ही चीज़ दूध के अंदर मिलता है। तो आप दूध अगर डायरेक्टली इनडायरेक्टली ले रहे हो तो आपके अंदर ये आ रहा है। और उसके साथ साथ जो है विटामिन बी ट्वेल्व जो होता है फिश, उसके अंदर भी रहता है, मैग्नीशियम जो है आपको मिल जाएगा, कुछ बादाम में भी मिलता है। तो कुछ ड्राई फ्रूट में जो बादाम आता है उसमें और मिल्क, ये अगर आप खाते हो तो ऑटोमेटिकली जो है मैग्नीशियम आपके अंदर गया, मिल्क से, दूध से, ठीक है, बादाम से, उसके साथ साथ विटामिन बी ट्वेल्व भी अंदर गया, तो दोनों जो है धीरे धीरे आपका जो migraine अटैक की फ्रीक्वेंसी है उसको कम करने में आपकी मदद करता है। तो ये पांच और चीज़ मैंने आपको बता दी है, ये चीज़ आप मेंटेन कर सकते हो। अपार्ट फ्रॉम that कुछ कुछ चीज़ है जो आपको सेमी क्लिनिकल चीज़ में बोल सकते हो, मतलब आप खुद नहीं कर सकते शायद, यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ है यहाँ ऐसे जो आपके लिए कोई थेरेपी प्रोवाइडर कर सकता है, जैसे कि बायोफीडबैक जो acupressure हो सकता है या फिर बायोफीडबैक इंटरेक्शन हो सकता है। acupressure एक ऐसा चीज़ होता है जहाँ पर आपकी बॉडी के कुछ कुछ जगह की ही ऐसे ऐसे चीज़ें होते हैं जहाँ पर प्रेशर अप्लाई करना होता है। अब देखो acupressure मतलब अगर किसी का सर दर्द करता है तो घर में क्या किया जाता है, यार थोड़ा सा ये जो सर दर्द है यहाँ पे दबा दो, ऐसा प्रेशर अप्लाई करो। हम हम हर कोई करते हैं, राइट। हमें ऐसा मालूम थोड़ी ना होता है कि कहाँ कहाँ क्या चीज़ है, लोगों को ऐसा मालूम नहीं है कि कहाँ से कौन सा नर्व जा रहा है, कुछ ज़रूरत भी नहीं है। मगर आप ये कर सकते हो कि जहाँ पर दर्द हो रहा है धीरे धीरे उसको ऐसे मालिश किया जाए तो बहुत टाइम दिखा जाता है कि उस टाइम के लिए जो दर्द है बहुत कम होता कम हो सकता है। तो acupressure होता है ये acupressure जो है ये ठीक से अगर कोई कर सकता है तो इससे भी बहुत मदद मिलता है एक्यूटली। और उसके साथ साथ और एक चीज़ है बायोफीडबैक, जिसको एक डिवाइस से किया जाता है जिसको हम स्कैनर डिवाइस बोलते हैं। तो ऐसे स्कैनर डिवाइस से बायोफीडबैक जो पर्टिकुलरली हमारे नर्व इम्पल्स को ट्रिगर करता है, नर्व इम्पल्स के साथ ये बाहर से हम कुछ करंट उसके अंदर इनपुट देते हैं। इनपुट देने के साथ साथ जो है बॉडी रिएक्ट करता है, रिस्पॉन्ड करता है। उस रिस्पॉन्स के रिस्पॉन्स को लेकर हम जो है धीरे धीरे मॉडिफाई करते हैं। और उस हिसाब से क्या होता है, अगर किसी भी जगह पे दर्द हो रहा है, मतलब वहाँ से कुछ सिग्नल कलेक्ट कर रहा है नर्व्स, न्यूरॉन्स, तो वो सिग्नल को कलेक्ट करने से हम रोक सकते हैं ताकि उस जगह का दर्द जो है कम हो पाए। उस सिग्नल को हम इंटरफेयर कर सकते हैं कुछ बाहर की डिवाइस यूज़ करके, जहाँ पर बहुत ही मिनिएचर अमाउंट में करंट दिया जाता है, आपको उतना फील नहीं होगा, जिसको हम स्कैनर डिवाइस बोलते हैं। अब स्कैनर कैसे काम करता है उसके लिए डिटेल मेरा दूसरे चैनल पे वीडियोस में डा, डालता रहता हूँ regarding scanner, regarding laser physiotherapy and all, क्योंकि मैं खुद स्कैनर और लेज़र फिजियोथेरेपी लेके काम करता हूँ। तो आप उस चीज़ को सेपरेटली देख सकते हो। मगर टिल दिस पॉइंट मैंने जो पॉइंट्स आपको बताया, अगर आप ये चीज़ फॉलो करोगे तो ऑब्वियसली आपका जो सर दर्द है, जो हेडेक है, वो बहुत कम हो जाएगा। अब फॉलो करके देखो दो तीन चीज़ें, सिर्फ एक चीज़ नहीं। जब migraine हो रहा है, जब हेडेक हो रहा है, तब धीरे धीरे ऐसे ऐसे वहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा प्रेशर अप्लाई करो जहाँ पे दर्द हो रहा है, ज़्यादा नहीं, जो पेन मैनेजमेंट के अंदर है उस उतना ही। उसके साथ साथ आप जो है कॉफ़ी ले सकते हो, उसके साथ साथ आप लाइट बंद करके कंप्लीट ब्लैकआउट ले लो और आंखें बंद करके रेस्ट लो, अच्छे से नींद six to eight hours sleep बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सब करोगे तो देखोगे कि ऐसे लाइफस्टाइल मेंटेन करने के साथ साथ, और बेसिकली इसके साथ साथ अगर आप एक्सरसाइज करते हो हर रोज़, और उसके साथ साथ अगर किसी का हेल्दी हैबिट है, योगा करना है या, तो उसमें भी बेनिफिट मिल सकता है। मगर मैं उसको भी हटा देता हूँ, मैं ये सारी चीज़ अगर करोगे तो भी आपको जो है हेडेक से बेनिफिट मिलेगा। तो ऐसे आप सर दर्द से जूझ सकते हो, सर दर्द की जो बाकी के प्रॉब्लम्स है उसके साथ लड़ सकते हो। और आशा करते हैं कि ये सारी चीज़ करने से आपको मदद मिले। अगर अच्छा लगा वीडियो तो वीडियो को लाइक करें, नहीं लगा तो डिसलाइक करें, और कमेंट सेक्शन में बताइए कि और कौन सी हेल्थ रिलेटेड वीडियो आप देखना चाहते हो। Thank you, bye.